अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका राना जवाद अहमद फिर से हाज़िर हूँ आज एक नई वीडियो में। आज हम जिस लैपटॉप के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका रिव्यू देने वाले हैं, जिसकी प्राइस के बारे में बात करने वाले हैं, गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है, कौन-कौन से सॉफ्टवेयर रन हो सकते हैं, तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे इसी के अबाउट। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, ताकि इस वीडियो से लोग अच्छे तरीके से जिन जिन को बजट का इशू होता है या जिन जिन को लैपटॉप नहीं चेक करने आते होते तो उनको ज़रूर इस चीज़ का फ़ायदा होगा। चलते हैं जी वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम लैपटॉप देख लेते हैं कैसा। लैपटॉप के वेट की बात की जाए तो लैपटॉप का जो वेट है वो 2.4 केजी इसका वेट है। वर्क स्टेशन इनको कहा जाता है, गेमिंग सीरीज़ के लैपटॉप होते हैं। ये यहाँ पे Asus पे आप देख सकते हैं Republic of Gamers, ठीक है। कट्स ये देखें, कट्स बहुत प्यारे लग रहे हैं जो ये कट्स हैं इसके। मेटल बॉडी है सारी, बैक इसकी सारी मेटल है। और मॉडल की बात की जाए तो Asus ROG GL552VW model है हमारे पास। Intel Core i7 6 generation HQ processor में मिल जाता है एट CPU के साथ। इसकी बूस्ट 4.1 तक चली जाती है। और रैम की बात की जाए तो eight G B D D R four RAM है। graphic card इसमें जो लगा हुआ है डेडिकेटेड वो है G T X Nvidia nine sixty M. S S D इसमें इस टाइम जो लगी हुई है वो एम टू लगी हुई है, एक सौ अट्ठाईस जी बी, और नॉर्मल एच डी डी जो है वो हमारे पास फाइव हंड्रेड जी बी मिल जाती है। I P S F H D display है इसका। साइड्स देख लेते हैं इसके साइड्स पे क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। यहाँ पे हमें एक डी वी डी रूम मिल जाता है, सुपर ड्राइव है, रीड राइट दोनों करता है, और सुपर फास्ट में यू एस बी पोर्ट मिल जाती है, साथ ऑडियो जैक और माइक का अलग अलग दिया हुआ है। जो यूट्यूबर्स होते हैं जिन्होंने वीडियो एडिटिंग करनी होती है, माइक्स के साथ वीडियो एडिट करते हुए चेंजिंग लानी होती है, तो वो यहाँ पे ऑप्शन होता है। नहीं तो नॉर्मली लैपटॉप्स में सिंगल ऑडियो जैक का सिर्फ ऑप्शन दिया होता है, डबल का नहीं। तो ये प्रोफेशनल वे मशीन में चली जाती है। तो यहाँ पे हमें चार्जिंग पोर्ट के साथ साथ हीट सिंक, ये इतना बड़ा हीट सिंक दिया गया है, अंदर से रेड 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 सा लग रहा है। सी टाइप मिल जाती है, H D M I port मिल जाती है, अर्थनेट भी दिया गया है, दो U S B port super fast यहाँ पर भी हमें मिल जाती हैं। नीचे की बात की जाए तो नीचे से भी इन्होंने हीट सिंक के लिए काफ़ी जगह दी हुई है, हवा जो है अच्छे तरीके से जो है वो निकल सकती है इसमें, तो हीट होने के चांसेस फिफ्टी फिफ्टी होते हैं इसमें। तो कूलिंग इनका जो सिस्टम होता है वो बहुत अच्छा लगा होता है, जिसकी वजह से लैपटॉप हीट नहीं होते गेमिंग के दरमियान। या आप वीडियो रेंडरिंग करना चाहते हैं, गेमिंग करना चाहते हैं या कुछ भी इस तरह का करना चाहते हैं, तो ये मैं आपको लैपटॉप रेफ़र करने वाला हूँ कि क्योंकि मैं इसको रिव्यू इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इसको मैंने खुद यूज़ किया है एक मंथ, तो मैंने इसको टका के गेमिंग पे यूज़ किया है एडोब प्रीमियर प्रो और थ्री डी मैक्स टाइप के सॉफ्टवेयर पे, ताकि आपको मैं इस चीज़ का रिव्यू दे सकूँ, ताकि आपको लैपटॉप बाय करने में कोई मसला इशू ना आए, आपको ऑलरेडी ही आइडिया होगा इस चीज़ का। अच्छा, आपको इसका बताता चलूँ, ये जो ये Republic of Gamer लिखा हुआ है यहाँ पे लाइट, ये रेड कलर की लाइट चल रही है। लैपटॉप खोल लेते हैं इसको। रेड कीबोर्ड लाइट में हमें इसका कीबोर्ड मिल जाता है विद न्यूमेरिक पैड, नम पैड के साथ ही हमें मिल जाता है। और ये यहाँ से ज़रा व्यू आपको देता हूँ कौन कौन से हमें लोगो मिल जाते हैं। Core i seven six generation का लोगो है, plus nine sixty M Nvidia G T X का हमें मिल जाता है, साथ एनर्जी स्टार का भी है, क्योंकि हैवी ड्यूटी लैपटॉप्स होते हैं ये वाले, तो इसलिए वर्क स्टेशन वाले तो एनर्जी स्टार का भी लोगो दिया जाता है। और ये जो डब्ल्यू ए एस डी वाली है, ये इनकी रेड कलर में इन्होंने मेंशन किया गया है गेमिंग लैपटॉप में। ये चीज़ें जो गेमर्स हैं उनको इस चीज़ का ख़ास आइडिया इस चीज़ का पता होता है। ये कीज़ मिल गई हमें, और यहाँ पे भी हमें इसका Asus का लोगो मिल जाता है। स्पीकर्स ये दिए गए हैं इसके, और यहाँ पे भी इन्होंने क्या लिखा है, Republic of Gamers Asus. अच्छा जी, चले जी, देखिए आईपीएस डिस्प्ले है इसका, डिस्प्ले बहुत मज़े का है। आप जिस साइड से मर्ज़ी देखें, कहीं किसी साइड से भी आपको ब्लर नहीं फील होगा, ठीक है। यहाँ से देखें, वहाँ से देखें, तो ये आईपीएस डिस्प्ले का काफ़ी मज़े की एक चीज़ होती है। अब सबसे पहले वही चीज़ होती है कि आपने लैपटॉप चेक करना है, यहाँ पे लिखना है D X D I A G खोल के आपने आ, ये इंटरफेस हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिल जाएगा current time, computer name, operating system, language, system manufacture, model number, BIOS, processor, memory और डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व सपोर्टेड है। ये एट जी बी रैम है, i seven six generation H Q processor, eight C P U के साथ मिलता है, वो भी टू पॉइंट सिक्स गीगा हर्ट्ज़ में। नेक्स्ट करेंगे तो डिस्प्ले आ जाएगा कि आपका ये जो एच डी Graphics है वो फाइव थर्टी इसमें लगा हुआ है, एक सौ अट्ठाईस वी रैम के साथ, फोर जी बी शेयर्ड के है। और रेंडर में बात की जाए तो वही नाइन सिक्सटी एम हमारे पास graphic card है टू जी बी का, और डायरेक्ट एक्स सपोर्टेड है ये ट्वेल्व और इलेवन लेवल फीचर है इसका। टोटल graphic card शेयर्ड होकर सिक्स जी बी का हो जाता है। और ये हमारे पास साउंड आ जाता है, जो इसके ओरिजिनल साउंड कौन सा लगा हुआ है तो ये आप देख सकते हैं। इनपुट में माउस, कीबोर्ड और Asus वायरलेस बटन वगैरह जिसे ऑन शॉप करना होता है उसके यहाँ पे हमें यहाँ पे हर चीज़ का आइडिया हो जाता है। अगर इसमें कोई मसला आता है तो यहाँ पे नोट में हर चीज़ ऐड कर देता है, साउंड चाहे हो, graphic card हो, डिस्प्ले हो या कुछ भी हो, तो यहाँ पे कंप्यूटर खुद नोट दे देता है। अब लाइक के जैसे कि आपको आइडिया नहीं है कि इस चीज़ का कि इसकी बैटरी कैसे चेक करनी है, तो वो ऐसे मैं कमांड नीचे भी दे दूंगा और यहाँ पे आप देख भी लें। यहाँ पे आपने लिखना है power C F G space battery report, तो यहाँ पे हमें जो पाथ मिलेगा हम यहीं से कॉपी कर लेंगे और इसको हम जाके पेस्ट कर देंगे यहाँ पे इंटर करेंगे, ये हमारे पास इसकी बैटरी हेल्थ आ जाएगी। मॉडल से लेके बैटरी इंस्टॉल तक। अगर बैटरी नेम Asus नहीं है तो मीन्स कि इसकी बैटरी रिप्लेस्ड है, कोई और है। और मैन्युफैक्चरिंग भी बता रहा है इसी की है, ठीक है जी। और केमिस्ट्री बता रहा है कौन सी है। डिज़ाइन कैपेसिटी अड़तालीस हज़ार थी, इस टाइम फुल का चार्ज कैपेसिटी जो है वो पैंतीस हज़ार रह गई है। साइकिल काउंट इस टाइम थ्री थर्टी वन है, तो मीन्स के बैटरी हेल्थ इसकी काफ़ी अच्छी पड़ी है। तो इसमें आप पूरा आइडिया ले सकते होते हैं कि ये इसके ग्राफ वगैरह से आपको बता देता है कि कितनी कितनी देर लैपटॉप चार्ज हुआ है, कब कब चार्ज हुआ है, कितनी कितनी देर लैपटॉप ऑन रहा है, बंद किया है। तो ईच एंड एवरीथिंग ये आपको यहाँ पे बताता है। अच्छा, नेक्स्ट आपने क्या चेक करना है, इसके कीबोर्ड जो है कीज़ चेक कर लेनी है। वो आपने गूगल क्रोम पे जाना है, गूगल क्रोम पे जाके आपने लिख लेना है कि ऑनलाइन कीबोर्ड टेस्ट, तो आपने उस पहली वेबसाइट पे जाके इसकी कीज़ को चेक कर लेना है, माउस को चेक कर लेना है। उसके बाद आपने इसका कैमरा कैमरा चेक करना है, क्योंकि जूम क्लासेस है, ऑनलाइन क्लासेस का काफ़ी चक्कर चल रहा है, तो इसलिए हमें जूम पे क्लासेस लेनी पड़ सकती हैं, तो इसलिए आपने कैम चेक कर लेना है। उसके बाद इसका आपने साउंड चेक करना है और फिजिकल लैपटॉप को आपने खुद चेक करना होता है। तो फिजिकली लैपटॉप चेक करने के बाद आपने इसका जो है ग्राफिक कार्ड वाला होता है, तो उसके लिए आपने यहाँ पे आके एनवीडिया कंट्रोल पैनल में चले जाना है, ठीक है जी। ये थोड़ा सा फर्स्ट टाइम जब खोलो तो देर लगाता है। तो ये इसका आपने इसका वर्जन देख लेना है कि आपका अपडेट होने वाला तो नहीं है ग्राफिक कार्ड, ठीक है। तो अपडेट आई होती तो यहाँ पे बता देता है। Nine sixty M graphic card है। अगर आपने कोई भी गेम खेलनी है, आपने सेलेक्ट कर लेना है जाके मैनेज थ्री डी सेटिंग्स। यहाँ पे आपने आना है प्रोग्राम फाइल। प्रोग्राम फाइल पे आके जो गेम आप ऐड करेंगे, जो गेम मीन्स के जो गेम जहाँ से रन होती है, आपने वो फाइल यहाँ से ऐड करवा देनी है। ऐड करवाने के बाद आपने इसको क्या करना है, जब जैसे ऐड कराएंगे यहाँ पे वो पूछेगा कौन सा किस ग्राफिक कार्ड पे चलाना है, क्या चलाना है। यहाँ से आपने एक क्लिक करके हाई परफॉर्मेंस एनवीडिया कर देंगे तो वो गेम एनवीडिया ग्राफिक कार्ड पे चली जाएगी, क्योंकि ये शेड ग्राफिक कार्ड होते हैं। तो इसको रन करने के लिए आपको एनवीडिया में जाके गेम को ऐड करवाना होता है, क्योंकि हर टाइम एनवीडिया ग्राफिक कार्ड चलता रहेगा तो बैटरी बहुत ज़्यादा कंज्यूम करता है और लैपटॉप हीट होने के भी चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए इन्होंने इंटेल में शेड कर दिया जाता है ग्राफिक कार्ड को कि इंटेल पे लैपटॉप नॉर्मली चलता रहे और गेमिंग पे, हैवी सॉफ्टवेयर्स पे आप ग्राफिक कार्ड को जाके कहेंगे तो ही वो गेम चलाएगा, तो ही वो इस चीज़ को रन करेगा। रिकमेंड करता होता हूँ मैं कि गेमिंग लैपटॉप के लिए आपके पास कूलिंग फ़ैन का होना मस्ट है। आपके पास कूलिंग मास्टर लाजमी होना चाहिए। अगर आप चार चार पाँच पाँच घंटे गेमिंग करते हैं, कंसेक्टिव आप बैठे रह जाते हैं गेम करने के लिए, तो नॉर्मली लैपटॉप भी आप यूज़ करें तो वो वो भी हीट कर जाते होते हैं चार चार पाँच पाँच घंटों के बाद। तो इसलिए इसके साथ आपके पास कूलिंग मास्टर, कूलिंग फ़ैन होना मस्ट होता है। अच्छा जी, अब इस पर आपने सब चीज़ें चेक कर लेनी है। सब चीज़ें चेक करने के बाद प्राइस के अबाउट मैं बात करने वाला हूँ। इस टाइम प्राइस, इसकी जो मार्केट प्राइस है वो इस टाइम वन लाख और समथिंग फाइव थाउजेंड या टेन थाउजेंड इस टाइम चल रहा है इसका रेट।
अब आपने क्या करना है, इसको 960M को कंपेयर कर लेना है क्वाड्रो 1100M जो कि एच पी जी बुक में इसी जनरेशन के उसमें आता है। तो आप उसको कंपेयर करेंगे तो 960M GTX जो है उससे ज़्यादा बेटर है, गेमिंग वाइज भी, वर्क स्टेशन वाइज भी, परफॉर्मेंस वाइज भी। तो इस टाइम इसकी जो मार्केट प्राइस मैंने आपको बताई है वो इस टाइम आप मार्केट में आपको ये मिलेगा। अगर मैं इनका नंबर शेयर कर दूंगा, अगर आप इनसे बाय करना चाहते हैं तो आपको ये 95 में मिलेगा। Eight G B RAM, one two S one two eight G B S M two S S D और five hundred G B hard के साथ, टू जी बी इसमें एनवीडिया graphic card भी है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। कुछ भी किसी चीज़ के भी अबाउट आप पूछना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं। रिव्यू मैं ये दूंगा कि इसका मैंने वन मंथ यूज़ किया, एडोब प्रीमियर प्रो पे यूज़ किया, बहुत मज़ा आया, थ्री डी मैक्स पे यूज़ किया, मेरे बहुत सी चीज़ें इसने आसान कर दी थी। और गेमिंग पे यूज़ किया, इसमें मैंने पबजी खेली है, जी टी ए फाइव खेली है, कॉल ऑफ ड्यूटी मॉडर्न।